अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। जी तो कैसे सब? होपफुली सब ठीक ठाक अपने घरों में सेव हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक छी। तो आज बनेगी बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही स्पेशल किस्म की सर्दियों वाली सब्ज़ी, और ये सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा बनती है और जिन लोगों की फेवरेट है वो मुतवज्जा हो जाएंगे क्योंकि ये आज की जो सब्ज़ी है वो बहुत ही डिफरेंट तरीके से बनने वाली है। सो स्टार्ट करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो भी चैनल पे नहीं हुए हैं चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दें और बल्कि नोटिफिकेशन को प्रेस कर दें। बहुत शुक्रिया। एक किलो मेरे पास mongray हैं और आधा किलो मेरे पास आलू हैं। सबसे पहले तो ये क्वेश्चन है कि आप बताएं कि आप अपनी ज़ुबान में इस सब्ज़ी को क्या कहते हैं। सो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Then जी सबसे पहले जो मेन स्टेप है, क्योंकि हम इसको थोड़े डिफरेंट स्टाइल में बनाने लगे हैं, सो सबसे पहले जो हमारा मेन स्टेप है वो ये है कि हमने इनको बॉयल दिलाना है। सबसे पहले हम इसको पानी में पकाएंगे और जैसे ही आप पानी में ऐड कर देंगे आपने चम्मच की मदद से इसको अच्छे से मिक्सअप कर देना है और जैसे ही इसमें जोश आना स्टार्ट हो जाए, बॉयल आना स्टार्ट हो जाए, तो आपने एक अदद पीस बाहर निकाल के देख लेना है। अगर तो आपके mongray अच्छे से पक गए हैं, गल गए हैं, तो आपने then इसको बाहर निकाल लेना है। जैसे ही हमारे मतलब mongray रेडी हो गए थे तो फिर हमने उसको एक अदद स्ट्रेनर की मदद से बाहर निकाल लिया था। अब then जी नेक्स्ट स्टेप की तरफ आते हैं। प्याज था मेरे पास बड़े साइज़ का एक अदद, then मैंने इसमें ऑयल ऐड कर दिया था। वेजिटेबल ऑयल मैंने ऐड किया था। आप चाहें तो इसमें घी भी ऐड कर सकते हैं, जो भी आप रूटीन वाइज अपनी हंडिया में ऐड करते हैं वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं, कोई सा भी जो आप यूज़ करते हैं। Then हमने इसको पकाना है, सौते करना है ज़्यादा, ठीक है। उसके बाद मेरे पास गार्लिक, जिंजर और ग्रीन चिली पेस्ट था। एक ही जगह पे मैंने तीनों चीज़ों का पेस्ट रेडी कर लिया था चॉपर की मदद से और फिर मैंने इसमें ऐड कर दिया था। क्वांटिटी मैं साथ साथ मेंशन कर रही हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको क्वांटिटी जाके चेक कर सकते हैं। और चेक करने के बाद आपका सबसे जो पहला काम है वो ये है कि आपने चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक शेयर और कमेंट प्यारा सा करना है। Then जी आपने जैसे देख लिया तकरीबन हमने एक से दो मिनट तक पका लिया है इसको। Then हम इसमें एक चम्मच सॉल्ट ऐड करेंगे। Then जी एक चम्मच Turmeric पाउडर, हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और फिर जी हम एक चम्मच इसमें Red chilli powder ऐड करेंगे। Red chilli powder ऐड करने के बाद हम इसमें साबुत धनिया ऐड करेंगे, सूखा साबुत धनिया, और एक चम्मच ज़ीरे का ऐड करेंगे। ये टेस्ट को बहुत ज़्यादा इन्हांस करते हैं, बहुत ज़्यादा इससे टेस्ट आता है। अब यहाँ पे अगर आपके पास पाउडर अवेलेबल है तो आप पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, अगर तो आपके पास साबुत है तो साबुत भी ऐड कर सकते हैं, it's not big deal. Then जी हम इसमें दही ऐड करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। आप यहाँ पे चाहें तो टमाटो भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन दही मस्ट आप ऐड करिएगा। दही से जो टेस्ट आता है वो बहुत ही ज़बरदस्त आता है। मैंने टमाटो को स्किप कर दिया है, वहाँ उसकी जगह मैंने इसमें दही ऐड किया है। दही का बहुत अच्छा टेस्ट आता है, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। Then जी फाइव मिनट के लिए हमने इसको यहाँ पे कुक करना है। हमने पानी का छिड़काव बिल्कुल भी नहीं किया है क्योंकि दही भी पानी का ही काम करता है। Then जी मैंने इसके अंदर पोटैटोज़ ऐड कर दिए हैं। अब यहाँ पे मैं आपको बहुत ही मेन टिप बताऊंगी। जैसे ही आपने पोटैटोज़ ऐड करने हैं कुछ इस तरह की कटिंग करके, तो आपने एटलीस्ट फाइव टू टेन मिनट तक आपने इसी मसाले के अंदर पोटैटोज़ को अच्छे से फ्राई करना है। इससे तो एक जो पोटैटोज़ के ऊपर कलर आता है वो बहुत ही ज़बरदस्त आता है, दूसरे इसमें जायका टेस्ट बहुत ज़्यादा आता है। आप ये टिप ज़रूर ट्राई करिएगा, इससे हंडिया का जो जायका है वो दोबारा हो जाता है। अगर आप इसी मसाले के अंदर, क्योंकि ये सूखी सब्ज़ी होती है, इसमें कोई पानी वगैरह इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में ऐड नहीं होता, सो हमने इसको अच्छे से फ्राई करना है। देन हमने इसके अंदर बीन्स ऐड कर देने। अब हमने इसको विद पानी लगाए बगैर हमने इसको अच्छे से फ्राई करना है इसी घी के अंदर। अगर तो आप इस सब्ज़ी में थोड़ा ज़्यादा घी ऐड कर लेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट। सो आपने इसी के अंदर फाइव टू टेन मिनट तक पकाना है और जो आपकी सब्ज़ी है वो बन के रेडी हो जाएगी। अगर तो आप उसको हल्की आंच पे भी तो आधे घंटे के लिए रख देंगे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आ जाएगा। इतनी ज़्यादा जल्दी मत करिएगा, अच्छे टेस्ट के लिए इसको थोड़ी ज़्यादा देर तक पकाएं। और फिर जी जब हमने ढक्कन उठाया तकरीबन ट्वेंटी फाइव मिनट्स के बाद, और ये थी कुछ इसकी लुक। देन हमने इसके ऊपर हरा धनिया sprinkle कर दिया था। हरा धनिया थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में आप sprinkle करिएगा क्योंकि इसका भी ख़ुद का टेस्ट बहुत अच्छा होता है और ये जायके में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा लेके आता है। सो मुझे उम्मीद है जी मेरी आज की रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें और बेल के नोटिफिकेशन पर प्रेस कर दें। आप मिलेंगे आपके साथ नेक्स्ट रेसिपी में। अल्लाह हाफिज़।